हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करते हैं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे हम चार्ट पे आना चाहेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बैंक निफ्टी के डेली चार्ट को देखना चाहेंगे। तो अगर आप बैंक निफ्टी के डेली चार्ट को देखो तो यहाँ पे देखिए मार्च के मंथ से ही हमारा open interest आपका इंक्रीज हो रहा था, ऊपर की तरफ जा रहा था। ये जो आपको ग्रीन कलर का लाइन दिख रहा है ये हमारा open interest का लाइन है, ये वॉल्यूम है, ये प्राइस है, ये सब तो आपको पता ही होगा। उसके साथ साथ देखिए प्राइस भी यहाँ से आपका ऊपर की तरफ ही जा रहा था। उसके बाद यहाँ से आपका वॉल्यूम भी आपका ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट कर दिया। यानी इस लेवल पे अगर हम बात करें तो इस लेवल तक क्या हो रहा था, open interest, वॉल्यूम और प्राइस तीनों आपका ऊपर की तरफ जा रहा था। उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना था, यहाँ पे मेरा परफेक्ट एंट्री पॉइंट बन गया था, यानी यहाँ पे हमें बाई करना था। उसके बाद ये लेवल देखिए थर्टी सेवन थाउजेंड के नीचे था, तो यहाँ पे हम परफेक्ट एंट्री लेते हैं। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया और इस कैंडल पे आते ही देखिए OI आपका डिक्रीज हो गया ड्रेस्टिकली। और यहाँ पे OI जैसे ही मेरा डिक्रीज हुआ, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपने पोजीशंस को एग्जिट करेंगे, यानी इस लेवल पे हम एग्जिट करेंगे। तो यहाँ पे मुझे क्या मिल गया, यहाँ पे मुझे मिला अपना परफेक्ट एंट्री पॉइंट और अपना परफेक्ट एग्जिट पॉइंट। तो मुझे इतना परफेक्ट एंट्री और एग्जिट पॉइंट किसके बेसिस पे मिला, ये चीज़ मिला मुझे ये जो लाइन है ग्रीन कलर का जिसको हम लोग बोलते हैं open interest, इसके बेसिस पे मिला। दूसरा ये जो है आपको वॉल्यूम, इसके बेसिस पे मुझे मिला। और तीसरा जो प्राइस है जिसको हम लोग PRICE ACTION भी बोलते हैं, इसके बेसिस पे मिला। तो आज हम इस वीडियो में समझेंगे open interest, वॉल्यूम और PRICE ACTION के बारे में और इसका इस्तेमाल आप ट्रेडिंग में कैसे कर सकते हैं। हमारा मेन फोकस उसी पे रहेगा और हम आपको वापस से चार्ट पे आएंगे और, और भी डिफरेंट एग्जांपल के थ्रू बताएंगे कि आप open interest, वॉल्यूम और PRICE ACTION के बेसिस पे कैसे अपना परफेक्ट एंट्री और एग्जिट पॉइंट फाइंड कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप ट्रेडिंग में कैसे कर सकते हैं, डिलीवरी हो, ऑप्शंस हो या फ्यूचर हो, इन सब में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं वो हम ये हम उससे पहले यहाँ पे हम इन तीनों के रिलेशन को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं, फिर हम इसका ट्रेडिंग में इस्तेमाल भी सीखेंगे। तो यहाँ पे हम तीन चीज़ देखेंगे, सबसे पहले PRICE ACTION, उसके बाद open interest और वॉल्यूम को। ये तीन चीज़ आपको सिंपल लग रहा होगा, आपने कई बार इन तीनों चीज़ का नाम सुना होगा, लेकिन इसका इस्तेमाल लोग सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। इसका इस्तेमाल आप सिंपली तरीके से कैसे कर सकते हैं वो आपको ये वीडियो देखने के बाद पता चल जाएगा। और ये वीडियो में आप लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यहाँ पे आपको सिंपल लग रहा होगा, लेकिन जब मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा और चार्ट पे मैं आपको यही चीज़ आइडेंटिफाई करने बोलूँगा या फिर इसके बेसिस पे डिसीजन लेने बोलूँगा, तब आपको डिफिकल्ट लगेगा। और जब मैं आपको समझाऊंगा उस टाइम पे आपको कन्फ्यूजन भी होगा। ये चीज़ सिंपल तो है लेकिन बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, उसको मैं आपको सिंपल तरीके से बताने जा रहा हूँ। चलिए सबसे पहले समझते हैं PRICE ACTION, OI और वॉल्यूम को, फिर हम इसके टेबल को भी समझेंगे कि यहाँ से हमें क्या कुछ इंडिकेशंस मिल रहे हैं। तो चलिए अलग से हम पीपीटी पे आते हैं और इन सबको हम समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले Volume को हम मेंशन करते हैं, उसके बाद आपका OI और फिर आपका PRICE ACTION, जिसको हम सिंपली प्राइस से डिनोट करते हैं। प्राइस आपका क्या हो सकता है? दो चीज़ हो सकता है, प्राइस आइदर ऊपर जाएगा या फिर आपका नीचे की तरफ आएगा। प्राइस आपका ऊपर कब जाएगा? जब मार्केट में क्या होगा, बायर होगा, यानी जब मार्केट में बाइंग होगा प्राइस ऊपर जाएगा, और जब मार्केट में सेलर्स होगा यानी जब मार्केट में सेलिंग देखने को मिलेगा प्राइस नीचे जाएगा। दो ही चीज़ हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे और ज़्यादा कुछ समझने वाली बात नहीं है। प्राइस ऊपर जा रहा मतलब बायर्स प्राइस को ऊपर ले जा रहे हैं, प्राइस नीचे आ रहा मतलब सेलर्स एंट्री कर रहे हैं, प्राइस को नीचे की तरफ ले जा रहे हैं। अब OI में क्या हो सकता है? यहाँ पे भी OI आपका ऊपर की तरफ जा सकता है और OI आपका नीचे की तरफ जा सकता है। तो यहाँ पे OI ऊपर जाने का क्या मतलब है? OI ऊपर जाने का मतलब है कि यहाँ पे आपका क्या हुआ है, न्यू एंट्री हुआ है। अब न्यू एंट्री किसी का भी हो सकता है। न्यू एंट्री यहाँ पे आपका बायर्स का हो सकता है या फिर सेलर्स का भी हो सकता है, वो हमें पता नहीं चलेगा, वो हमें बाद में पता चलेगा। लेकिन OI बता रहा है कि अगर OI ऊपर की तरफ जा रहा है तो यहाँ पे न्यू एंट्री हो रहा है। अगर OI नीचे की तरफ जा रहा है मतलब यहाँ पे एग्जिट हो रहा, लोग मार्केट से बाहर निकल रहे हैं। अब मार्केट से बाहर कौन निकल सकते हैं? दो ही लोग निकल सकते हैं, आइदर बाई करने वाले या फिर सेल करने वाले। तो उसका आइडिया हमें यहाँ से नहीं लगता है, सिर्फ OI डिक्रीज हो रहा बता रहा है कि लोग मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं, OI इंक्रीज हो रहा मतलब लोग मार्केट में एंट्री कर रहे हैं। तीसरा पॉइंट है Volume. OI में जो कुछ भी एक्शन होता है वो सारा का सारा कहाँ रिफ्लेक्ट होगा? Volume में रिफ्लेक्ट होगा। चाहे OI यहाँ पे आपका ऊपर की तरफ जाए या फिर OI नीचे की तरफ जाए, उसका रिफ्लेक्शन आपको Volume में जरूर देखने को मिल जाएगा। तो जो भी OI में चेंज होता है उसका रिफ्लेक्शन हमें कहाँ पे देखने को मिलता है? Volume में देखने को मिलता है। तो उम्मीद करते हैं आपको Volume, OI और PRICE ACTION समझ में आ गया होगा। चलिए वापस से हम उसी टेबल पे आते हैं, अब हम उसको सीरियल वाइज समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब आपको इस टेबल पे ध्यान देना है, ये टेबल आपको और कहीं नहीं मिलेगा। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ये टेबल मैंने खुद से प्रिपेयर किया जो कि ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में आपको हेल्प करेगा। ये आपका बुकिश नॉलेज नहीं है, इसको याद नहीं करना, बस इसको आपको समझना है और इसको आपको एक्सपीरियंस गेन करना है इसके बेसिस पे लाइव मार्केट में, और आप इसके बेसिस पे ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। इसलिए मैंने ये सारा कॉम्बिनेशंस बनाया और ये सारा कॉम्बिनेशंस आपको और कहीं नहीं मिलेगा। सबसे पहले OI पॉजिटिव, क्या मैंने बताया था? OI पॉजिटिव है मतलब यहाँ पे एडिशन हुआ है, चाहे एडिशन बायर्स का हुआ या सेलर्स का हुआ वो मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन यहाँ पे एंट्री हुआ है लोगों का, Volume भी बढ़ा, मतलब OI का रिफ्लेक्शन यहाँ पे Volume में हमें देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ जा रहा है, प्राइस पॉजिटिव है। क्या मतलब है? प्राइस पॉजिटिव का मतलब एक ही है कि यहाँ पे बायर हैं, मतलब जिनका एडिशन हुआ है वो क्या है, वो बायर हैं। मतलब OI और प्राइस को एक साथ कंबाइन करेंगे तो आपको ये आइडिया मिल जाएगा कि लोग जो एंट्री किए हैं वो बायर्स हैं या सेलर्स हैं, लोग जो मार्केट से एग्जिट हो रहे हैं वो बायर्स हैं या फिर सेलर्स हैं। तो यहाँ पे देखिए बायर्स यहाँ पे इंक्रीज कर रहे हैं और मार्केट क्या हो रहा है, मार्केट यहाँ पे आपका स्ट्रांग हो रहा है। ठीक है, ये तीनों कॉम्बिनेशंस को आपको समझना है। मैं आपको लाइव चार्ट पे भी ले जाके बताऊंगा, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, इसलिए मैंने आपको सबको एक एक करके समझाया और वापस से सबको एक साथ समझा रहा हूँ। दूसरा, OI यहाँ पे भी पॉजिटिव है, मतलब यहाँ पे भी एंट्री हो रहा है। एंट्री किसी का भी हो सकता है, बायर्स का भी हो सकता है या फिर सेलर्स का भी हो सकता है। Volume भी बढ़ रहा है, मतलब जो OI में हो रहा है उसका रिफ्लेक्शन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। उसके बाद प्राइस देखिए नीचे की तरफ जा रहा है, प्राइस निगेटिव है, मतलब क्या हुआ, यहाँ पे सेलिंग हो रहा है, मतलब जो लोग यहाँ पे एंट्री किए थे वो क्या कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं। That means to यहाँ पे एंट्री किसका हुआ, सेलर्स का एंट्री हुआ। तो मैंने आपको पहले ही बोला था OI प्राइस आपको बताएगा कि बायर्स मार्केट में एंट्री किए या फिर सेलर्स मार्केट में एंट्री की है, और Volume आपको उसको रिस्पॉन्ड करते हुए दिखेगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे सेलर्स आपका इंक्रीज हो रहा और ये मार्केट को कमज़ोर बना रहा है। पहला है कि मार्केट को स्ट्रांग बना रहा, दूसरा मार्केट को कमज़ोर बना रहा। देखिए Volume OI दोनों में सेम है, सिर्फ प्राइस का फर्क है। प्राइस पॉजिटिव से निगेटिव हुआ है, ये इंडिकेट कर दिया कि बायर्स नहीं सेलर्स कंट्रोल कर रहा मार्केट को और मार्केट यहाँ पे कमज़ोर हो रहा। अब यहाँ पे देखिए OI निगेटिव है। OI निगेटिव का मतलब मैंने आपको क्या बताया था कि लोग मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं, यानी लोग मार्केट से बाहर जा रहे हैं। अब बाहर कोई भी जा सकते हैं, बायर्स भी जा सकते हैं और आपके सेलर्स भी बाहर जा सकते हैं, लेकिन Volume आपका ऊपर की तरफ जा रहा है। मैंने पहले बताया था OI में कुछ भी चेंज हो, चाहे OI घटे या बढ़े, उसका रिफ्लेक्शन हमें Volume में देखने को जरूर मिलेगा। उसके बाद प्राइस भी ऊपर की तरफ जा रहा, मतलब लोग मार्केट से निकल रहे हैं, और प्राइस ऊपर जाने का मतलब क्या है, यहाँ पे क्या हो रहा, यहाँ पे बाइंग हो रहा, मतलब लोग मार्केट से निकल रहे हैं लेकिन बाई करके मार्केट से निकल रहे हैं। और बाई करके कौन लोग मार्केट से निकलेंगे, जिन्होंने पहले सेल कर रखा होगा वही बाई करके मार्केट से निकलेंगे। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, मतलब यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हो रहा है और ये मार्केट के कमजोरी को दिखा रहा है। तो यहाँ पे आप लोग सोच रहे हो कि यहाँ पे बाइंग हो रहा है लेकिन मार्केट कमजोर क्यों है, क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हो रहा है। शॉर्ट कवरिंग में क्या होता है, तभी तक मार्केट ऊपर जाएगा जब तक इनका पोजीशंस ओपन रहेगा। जैसे ही इनका पोजीशंस खत्म होगा फिर मार्केट आपका नीचे गिरने लगेगा। मतलब ये आपका लिमिटेड अपसाइड मूव का हिंट देता है, मतलब मार्केट आपका एक लेवल तक ही अपसाइड जाने वाला है और किसी भी लेवल से वापस नीचे की तरफ आ सकता है। इसलिए ये मार्केट के मजबूती को नहीं, मार्केट के कमजोरी को डिनोट करता है। इसलिए यहाँ पे मैंने बोला है कि ये इंडिकेट करता है कि मार्केट आपका कमजोर होगा आगे, अभी नहीं होगा लेकिन आगे कुछ देर में मार्केट आपका कमजोर हो सकता है, ये चीज़ डिनोट कर रहा है। इसलिए मैंने यहाँ पे बायर के एंट्री करने के बावजूद भी मार्केट को कमज़ोर बताया। समझ में आ गया होगा ये चीज़। अगला पॉइंट, यहाँ पे भी निगेटिव है, मतलब यहाँ पे भी लोग मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं। यहाँ पे Volume आपको पॉजिटिव दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे जो प्राइस है नीचे की तरफ जा रहा है। प्राइस नीचे की तरफ जाने का मतलब क्या है कि यहाँ पे कौन लोग एंट्री कर रहे हैं, सेलर्स एंट्री कर रहे हैं। इसका क्या मतलब है कि लोग बाहर तो निकल रहे हैं, लेकिन कौन लोग बाहर निकल रहे हैं, यानी जिन्होंने पहले बाई कर रखा था वो सेल करके मार्केट से बाहर निकल रहे हैं, मतलब बायर्स एग्जिट कर रहे हैं। और जब बायर्स मार्केट से एग्जिट करते हैं तो वो मार्केट के कमजोरी को दिखाता है, क्योंकि उनको भरोसा नहीं है कि मार्केट आपका और ऊपर की तरफ जाएगा। तो ये आपके मार्केट की कमजोरी को दिखाता है और एक लेवल तक गिरने के बाद मार्केट वापस से रिवर्सल भी दिखा सकता है, लेकिन वो बात की बात है। अभी करंट सिचुएशन में अगर ऐसा हो रहा है, OI और प्राइस दोनों नीचे गिर रहा है, तो वो मार्केट के कमजोरी को दिखा रहा है, बायर्स यहाँ पे मार्केट से निकल रहे हैं, ये चीज़ हमें ये बता रहा है। अगला, OI आपका डिक्रीज कर रहा है, Volume भी डिक्रीज कर रहा है, लेकिन प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है। यहाँ पे आप देखिएगा ये वाला जो सिचुएशन था सेम ये टाइप ऑफ सिचुएशन है, बस यहाँ पे Volume का एडिशन हो रहा था, यहाँ पे Volume का सब्ट्रैक्शन हो रहा है। तो यहाँ पे ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पे आपका शॉर्ट कवरिंग ही हो रहा है, मतलब सेलर्स एग्जिट कर रहे हैं, ये मार्केट की कमजोरी को इंडिकेट कर रहा है। तो आपका Volume भी अगर निगेटिव हो जाए तो समझ जाइए कि शॉर्ट कवरिंग बहुत जल्द खत्म होने वाला है। शॉर्ट कवरिंग खत्म होकर वापस से मार्केट कमजोरी दिखाएगा, मार्केट कमजोर होगा। इसलिए मैंने यहाँ पे बायर्स के होने के बावजूद भी मार्केट के कमजोरी को डिनोट करवाया है। ये सब आपको कॉन्सेप्ट समझना है, आपको टू द पॉइंट पे नहीं जाना, सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट समझना, और ये सारा कॉन्सेप्ट समझना ही नहीं है, बस कि इसका इम्प्लीमेंटेशन भी करना। अगर आप कॉन्सेप्ट समझ लेंगे, इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेंगे, समझने में कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसको आपको प्रैक्टिस करना उतनी आसानी समझ में नहीं आएगा जितनी आसानी अभी लग रहा होगा आपको। जब आप इसको लाइव मार्केट में देखेंगे थोड़ा डिफिकल्टी होगा, लेकिन जैसे आप यहाँ पे एडॉप्ट हो जाएंगे इन सब का इस्तेमाल करना, फिर आपको बहुत ईजी लगेगा और फिर आपका जो एक्यूरेसी लेवल है ट्रेड का वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि ये कहीं ना कहीं हिंट जरूर दे देता मार्केट आपका ऊपर जाने से पहले या फिर नीचे गिरने से पहले, और वही हिंट को हमें रीड करना और वही रीडिंग के लिए हमें ये सब चीज़ की ज़रूरत होती है। अब आपको यहाँ पे दिख रहा है Open Interest भी डिक्रीज कर रहा है, Volume भी डिक्रीज कर रहा है और प्राइस भी डिक्रीज कर रहा है। प्राइस डिक्रीज करने का मतलब क्या है कि यहाँ पे हमें सेलिंग देखने को मिल रहा है, Volume सारा कुछ नीचे जा रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका एक ही मतलब है कि लोग सेल करके मार्केट से बाहर जा रहे हैं, और जो सेल करके मार्केट से बाहर जा रहे हैं वो कौन है? बायर्स हैं, जिन्होंने पहले बाई कर रखा था वो यहाँ पे एग्जिट कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे बायर्स लोग एग्जिट कर रहे हैं। और ये अभी करंट सिचुएशन में मार्केट के कमजोरी को डिनोट करता है। लेकिन ये आपको दिखाता है कि मार्केट हल्का हो रहा है, और जब भी मार्केट हल्का होगा उसके बाद मार्केट आपका ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। यानी ये आपको शॉर्ट टर्म में कमजोरी दिखा रहा है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म में आपको पॉजिटिवनेस दिखाता है, यानी मार्केट वापस से रिवर्सल दिखा सकता है, उसका हिंट दे रहा है। जैसे ये तीनों चीज़ कमज़ोर हो उसके बाद मार्केट का क्या सिचुएशन आएगा, मार्केट वापस से आपको इस लेवल पे आता हुआ दिखेगा, यानी इस फेज में आता हुआ दिखेगा जहां पे आपके बायर्स इंक्रीज होंगे, मार्केट स्ट्रांग होगा। और यही फेज होता है जहां पे बड़े प्लेयर्स अपना माल उठाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि ये फेज आने के बाद मौका नहीं मिलेगा, इसलिए वो यही फेज में माल उठाते हैं और इसको हम लोग एक्युमुलेशन फेज के रूप में भी ट्वीट करते हैं। चलिए वापस से चार्ट पे चलते हैं और इन सबको समझने की कोशिश करते हैं, फिर मैं आपको एक चार लाइन में इन सब का कंक्लूजन बताऊंगा जो कि आपको और समझ में आ जाएगा। तो चलिए पहले चार्ट पे चलते हैं। वापस से हम यहाँ पे बैंक निफ्टी के डेली चार्ट पे आते हैं। यहाँ पे आपने देखा कि आपका Open Interest मार्च के मंथ से इंक्रीज कर रहा था और आपका यहाँ पे वॉल्यूम भी इंक्रीज करने लग गया और प्राइस भी यहाँ पे आपका ऊपर की तरफ जाने लग गया, यानी तीनों ऊपर जा रहा। मतलब हमें क्या करना था, एंट्री लेना था, और क्यों एंट्री लेना था मैंने आपको ऑलरेडी सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया। और उसके बाद यहाँ पे देखिए प्राइस ऊपर जा रहा, वॉल्यूम भी ऊपर जा रहा, OI डिक्रीज कर रहा है। ये कंडीशन क्या बोल रहा, मैं आपको वापस से उस पर ले जाके बताता हूँ क्या हो रहा। वॉल्यूम ऊपर जा रहा, प्राइस ऊपर जा रहा, OI नीचे गिर रहा। ये क्या दिखा रहा है, ये शॉर्ट कवरिंग को दिखाता है और मार्केट कमजोर होगा ये हमें बता रहा है। यही चीज वहां पे भी हुआ है, प्राइस ऊपर जा रहा, वॉल्यूम ऊपर जा रहा, लेकिन OI डिक्रीज कर रहा है। अब वापस से चार्ट पे आइए, सेम चीज हो रहा, OI यहाँ पे आपका डिक्रीज कर गया, वॉल्यूम और प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा, मतलब यहाँ पे आपका शॉर्ट कवरिंग का ये हिंट और इंडिकेशंस दे रहा। और मैंने आपको बताया था कि जब भी ऐसा होगा मार्केट ज़्यादा टाइम तक ऊपर नहीं रहेगा, मार्केट गिरेगा। और इसका हिंट हमें कहाँ मिल गया था, इसका हिंट हमें यही कैंडल स्टिक पे मिल गया था। मतलब हम यही, यानी जो हाई था उसी हाई पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे। तो यही रीजन था कि हमें यहाँ पे परफेक्ट एग्जिट पॉइंट मिला था, क्योंकि मुझे OI, वॉल्यूम और PRICE ACTION के कॉम्बिनेशन के बारे में पता चल गया था। और बहुत सारे लोग लॉस में एग्जिट किए होंगे या नहीं तो इस लेवल पे एंट्री भी कर लिए होंगे। तो यहाँ पे मुझे क्या बचाया, यहाँ पे मुझे एंट्री लेने से बचाया और दूसरा प्रॉफिट बुक करवाया, यानी मुझे डुअल प्रॉफिट दिया। जहाँ पे मुझे नुकसान हो सकता था या प्रॉफिट कम हो सकता था, वहाँ पे प्रॉफिट मुझे मैक्सिमम करवा के दिया और मुझे एडिशनल नुकसान से भी बचाया, जो कि नुकसान से बहुत कम लोग बच पाते हैं। तो यही कॉम्बिनेशन को आपको समझना है और बार-बार मार्केट अपना डायरेक्शन चेंज करने से पहले आपको इसके जरिए हिंट जरूर दे देता है। वापस से हम निफ्टी के भी डेली चार्ट पे आते हैं। अब यहाँ पे देखिए 21 मार्च से OI इंक्रीज होने लग गया था और उसके बाद आपका वॉल्यूम भी इंक्रीज होने लग गया था, प्राइस भी यहाँ पे ऊपर की तरफ ही जा रहा था। मतलब यहाँ पे मुझे सत्रह पाँच सौ के लेवल पे ही आइडिया मिल गया था कि मार्केट कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, क्योंकि ये तीनों आपका पॉजिटिव साइड की तरफ था। तो यहाँ से हम बाई कर सकते थे और एटीन थाउजेंड के लेवल पे हम अपना एग्जिट ले सकते थे। कैसे एग्जिट लेते एटीन थाउजेंड के लेवल पे, चलिए वो भी यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे देखिए OI हमें यहीं से डिक्रीज होने लग गया, मतलब OI इसी लेवल से आपका डिक्रीज होना स्टार्ट कर दिया, लेकिन वॉल्यूम ऊपर जा रहा, प्राइस ऊपर जा रहा। मैंने आपको पहले ही बताया था वॉल्यूम क्या है, पॉजिटिव है, OI निगेटिव है, पी फॉर प्राइस आपका ये भी पॉजिटिव है। तो ये क्या इंडिकेशन दे रहा है, ये हमें शॉर्ट कवरिंग का इंडिकेशन देता है और उसके बाद मार्केट ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा, नीचे की तरफ गिरेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे, उसके बाद हम अगले कैंडल पे ही अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे, यानी हम यहाँ पे आपके एटीन थाउजेंड के करीब प्रॉफिट बुक कर लेंगे, या नहीं तो हम सौ पॉइंट पे ही प्रॉफिट बुक कर सकते थे। एटलीस्ट मुझे कुछ ना कुछ प्रॉफिट बना के दिया और लॉस होने से बचाया, क्योंकि उसके बाद मार्केट देखिए ऑल द वे नीचे की तरफ गिरा है और लगभग वहाँ से पाँच सौ पॉइंट नीचे गिर गया। तो नीचे गिरने से पहले इसने मुझे OI के जरिए हिंट दे दिया था, OI चार्ट बता दिया था कि यहाँ पे मार्केट हल्का हो रहा, यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग के जरिए प्राइस ऊपर गया, प्राइस यहाँ से बहुत जल्द नीचे की तरफ गिरेगा। तो उसके बाद प्राइस आपका नीचे की तरफ भी गिरा है। तो अगर हमने इन तीनों के कॉम्बिनेशन को समझ लेते हैं तो यहाँ पे हम परफेक्ट जगह पे एंट्री ले सकते थे और परफेक्ट पॉइंट पे एग्जिट ले सकते थे। और ये चीज़ आपको आगे भी बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, फ्यूचर में ज़्यादा चार्ट अवेलेबल रहता नहीं है और ये Open Interest सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर में ही दिखता है, इसलिए इसको आप आगे भी इस्तेमाल कीजिए, डायरेक्ट ट्रेडिंग में मत इस्तेमाल कीजिए। आप पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं या नहीं तो आप बैक टेस्टिंग भी कर सकते हो, या नहीं तो आप लाइव मार्केट में भी एक्सपीरियंस गेन कर सकते हो अगले एक दो महीने तक। उसके बाद अगर आपको ये सारा कुछ सुटेबल लगता है तो आगे ट्रेड लीजिए। कुछ भी कंफ्यूजन या डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा और उसको मैं प्रॉपर आंसर भी करूंगा। तो एट लास्ट मैंने आपको बताया था कि इन सब का समरी मैं आपको चार लाइन में एक्सप्लेन करूंगा, वो चार लाइन समझिए। Open interest in a rising market, अगर इंक्रीज हो रहा है मार्केट आपका क्या है, बुलिश मार्केट है। Open interest in a rising market, अगर मार्केट ऊपर जा रहा है, Open Interest अगर आपका डिक्रीज कर रहा है, तो इसका क्या मतलब है, बियरिश साइन है। Open interest in a falling market, अगर फॉलिंग मार्केट में Open Interest इंक्रीज कर रहा है तो ये भी आपका क्या साइन दे रहा है, बियरिश साइन दे रहा है। Open interest in a falling market decrease कर रहा है, ये हमें बुलिश साइन दे रहा है। तो ये इस चार लाइन में आप इन सब कॉन्सेप्ट को कंक्लूड कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको डाउट लग रहा है कि अगर फॉलिंग मार्केट में Open Interest इंक्रीज हो रहा है ये हमें बुलिश साइन कैसे दे रहा है।
आपको जैसे मैंने आपको बताया था कुछ देर के लिए मार्केट आपका यहाँ पे बियरिश साइन देता हुआ दिख सकता है, लेकिन अल्टीमेटली ये बता रहा है कि मार्केट यहाँ पे हल्का हो रहा है और उसके बाद मार्केट आपका ऊपर की तरफ जाएगा, इसलिए हम ओवरऑल इसको बुलिश साइन के रूप में ट्रीट करते हैं। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड कोई भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, उसका मैं प्रॉपर आंसर करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी कंसेप्चुअल वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।